आच्छा तो अबिश् facilitate शिखाने जा रही हैं नहीं मैं सीखने जारी हूँ आप गुरु जी को जानते हैं हां मैं जानता हूँ उन्हें कौन ने पैचानता आजू बाजू में बहुत नाम है उन्हें वैसे आप क्या करते हैं मैं इन चमरों को देख रही हैं मैं इने धंद्द करता हूं और टाउन में ले जाकर बेशता हूं यही धन्दा है मेरा रोज का काम वैसे आपके पती थोड़ जल्दी चलिए ना उन्होंने 11 बजे बुलाया था बहुत देर हो गई है यह भगवान पता नहीं क्या सोचेंगे आप अपने पती के साथ आ सकते थी ना उनके पास म क्यों मन किया छोड़ो वह बाद मेरे पती एक डॉक्टर है वे इलाज करते हैं नाम है श्रीधर राओ अच्छा आपके पती तो बहुत खुसनती है फिर ऐसा क्यों उन्हें आप जो मिली अपनी शादी की है कितना गलत सब बोली मैंने क्या गलत बोला शादी मतलब समाज की वो दादा गिरीज जो कोड बैठा कर पतियों को सजा देती है दुनिया में ये दोनों एक हो रहे हैं कहके जहां पती मंगल सुत्र पहना कर पतनी को घर ले आता है और उसका गुलाम बन जाता है और क्या कौन था वो आदमी मुझे बिना बताए कित्ते दिन से चल रहा है यह सब रांस के नाम पर कित्ते दिन से गुल्चर्र वड़ा रही हो यह सवाल तुमको पूछना शोभा नहीं देता क्या बोली यही कि यह सवाल तुमको पेशरम हो के बजारूं और्तों की तरह घूम रही हो और जबान लडा क्या है यह, इसी के उपर इतना घूम अढ़े तुमको? क्या है वो मुझे एक पत्नी की तरह नहीं बल्कि एक गुलाम की तरह देखता था नामर्द के साथ घर बसा लेती मगर एक शक करने वाले पती के साथ घर बसाना मुश्किल हो गया मुझे पर शक करके मेरे आत्म सम्मान को माड डाला और फिर उस दिन से उस आदमी के साथ एक ही छट के नीचे रहना मेरे लिए नामुम्किन हो गया मेरे साथ आओगी कहां ले जाओगे तुम कहीं भी जहां जी चाहें तुम बहुत मीठी बाते करते हों ऐसा क्या शुक्रिया पहले बहुत आटपटा लगता था और अब मन में अगर प्रेम हो तो सब अच्छा लगता है तो अब आओगी ना कब थोड़ा समय चाहिए अब मुझसे इंतजार नहीं होता सेलीम यही अच्छा है हम ऐसे मिल सकते हैं तुम्हें अच्छा लगता होगा पर मुझे बिलकुल अच्छा नहीं लगता अब मुझसे इंतजार नहीं होता और सुन लो मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ सलीम जब पूछा तब ही उसके साथ जाने का मन किया पर मैं जिस स्थिती में थी उस स्थिती ने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया मेरे इस निडड़ने के परिनाम के बारे में घर की परिस्थिती के बारे में मेरे घर की दूसरे सदस्यों के बारे में मैंने बहुत सुचा सलीम मुझे अच्छा जीवन देगा इसमें मुझे कोई संदे नहीं था तुम्हारे पती तुम्हारे मामा गाओं के लोग हमसे अंजान है यह क्यों पूछ रहे हूं उन्हें पता चला तो आज नहीं तो कल उन्हें पता चल ही जाएगा लेकिन तब तक हम बहुत दूर निकल गए होंगे कुछ दिनों तक हमारी तलाश करेंगे फिर ठक कर बैठ जाएंगे अब यह रहा हमारा आश्याना और यह रहा हमारा चुड़ा सा चुला लगाओ चुले पर खाना बनाओगी तो बहुत मज़ा आएगा मालूम और हां मैं मचली बहुत अच्छी बनाता हूं कभी बनाकर खिलाओंगा तुम्हें ठीक है आओ वहां उस तरफ नहाने का जगह है अब तक मैं अकेला ही रहता था तो समझ गई मैं बिस्तर वां रखके पीच में एक साड़ी बानना है यहीं ना आओ पर तुम्हारे माबाप नहीं है जब मैं दस साल का था उस वक्त अब्बा और अम्मी चल बसे तब से मैं अखिला ही हूं एक दिन अब्बा और अम्मी शहर से वापस लोट रहे थे तभी रास्ते में बस का अक्सिएंट हो गया दोनों चल बसे मेरे मामा ने मेरी देख भल की यह चम्रा का ब्योसा है उन्हीं ने मुझे सिखलाया बहुत मेहनत की मैंने हे ने काम करना तो नहीं चाहता है लेकिन मैंने को मारकर ये काम सीखा जबकि मुझे पसंद नहीं था मुझे ये काम अच्छा तो नहीं लगता और ईसलिए कभी कभी भाग जाया करता था सोचता था कि मैं गलत कर रहा हूं कि पता नहीं था क्या अच्छा है और क्या बुरा लेकिन कोई सम्झाने वाळाखे तो नहीं था लौन कि अच्छा तुम मच्ली लाओगे ना कि तुम नहीं खाती ना तुम को तो पसंद है न Tum खाना मैं देखती रहूंगी अच्छा मैं लेकर आता हूं तुम नहां के अम्मी की सारी अल्मीरा में है तुम पहन लेना